तो घ्रीवन जिससी गुरुकूल पर आपका अगेंस विलकम हैं तो जिससी के तरफ से एक ओफिसियल नोटीस जो की एक्जाम नोटीस रिगारिंग जारे किया गया है इसमें तीन महतपूर्ण जो भी परिच्छा है उसके समद में एक्जाम नोटीस जारे किया गया है और इस पर जो उप परिच्छा नियंतरक है उनका यहां पर साइन मोहर नहीं लगा हुआ है इस कारण से कई लोग आप लोग को बताएंगे कि यह फेक है तो वैसा कुछ नहीं है यह आपको ओफिसियल डाटा है एकदम यह रियल है आप जैसे सी डोट एन आईसी इस वेबसाइट पर जाके डायक लिए वहां से आप इस नोटीस को भी लोट कर सकते हैं और इसका जो लिंक है वहां डिस्क्रिप्शन बोक्स पे दिया है आप देख सकते हैं वहां पे अपडेट दे दिया गया है इसका तो देख सकते हैं कौन-कौन से तीन बड़ी महत्पून जो परिच्छा नेक्ट बात करते हैं जहारकन समयन असना तक यह आप लोगा जिससिस्जल का है और एक जहारकन नगल पारी का सेवा समग सन्युक परिच्छा दोजारे तैस तो परिच्छा की तीथी संभावित देख सकते कब तब इसके एक्जामिनेशन कंडक्ट करवाने की स सिजल का बात करते हैं पीजी टी ये बहुत ही बड़ी भरतिया हैं सिजल में देख सकते हैं चोगदा 10 2023 15 10 2023 यानि कि दो दिन कराने की बात कही गई है और इस प्रकार हम लोग देखते हैं अब तक तो कली एक दू दिन पहले आप लोग को अपडेट दे दिया गया है कि 3,70,000 क कंडिडेट इस फोर्म को अभी तक अपलाई किये हैं और अभी भी लगबग इसमें देखा जा रहा है कि 7 से 8 दिन बचे हुए फोर्म फिल अप करने की तो आप देख सकते कि 2 दिन में कंड़क्ट करवाएगी JCCIU सभी कंडिडेट का ये जो भी 4-5 लाग लोग फोर्म करवाना है जो भी एक्जामिनेशन है वा कंड़क्ट करवाना है तो आप देख सकते कितने बड़ी जिम्मेदारिया है JCCIU के और बेक टो बेक इससे पहले आप लोग देखे होंगे कि जी डिप्लोमा स्तरिये उसका भी जो एक्जाम डेट है वा एनॉस्मेंट कर दिया गय है तो यह औरिजनल नहीं है शो यह बिल्कुल औरिजनल है आप निश्ची ठोकर के अपने त्यारी कीज़े दूसरी तरह बात रह गई जारकन उत्पास सिपाई की तो कई कंडिडेट यह सोच रहे कि लगतार इससे पहले जितनी वेकेंशिया जारी की गई या फिर बात में जिसके फोर्म फिल अप हो चुके हैं पिजी टी नगरपाली का डिप्लोमा अस्तरिये जिससी सिजल बट जिससी एकसाईच कोंस्टेवल का अभी तक इसका कोई भी वैसा ओफिसेल अपडेट जारी नहीं हुआ है तो आप लोग चिंचित मत हो ये आप लोग का भी डेट ब रनिंग है रनिंग का जो भी वो आप लोग को सितंबर में होने की परवल संभावना है तो रनिंग का भी आप लोग प्रिपियर करें